नमस्कार दोस्तों, Share bazar की बात करेंगे, Market की बात करेंगे, ITC limited की बात करेंगे। Q one F Y twenty three के नतीजे आ रहे हैं, फर्स्ट क्वार्टर के नतीजे आ रहे हैं। तो आईटीसी के नंबर्स किस प्रकार के रह सकते हैं, तो ब्रोकरेज हाउसेस ने अपना अर्निंग एस्टिमेट अनुमान दिया है, इसी के बारे में बातचीत करते हैं इस वीडियो में। Stock प्राइस देखिए दो सौ बयानवे में है, Market में एक तरह से गिरावट है, आईटीसी का Stock ऊपर की तरफ है। तो क्यू वन के नतीजे किस प्रकार के रह सकते हैं, ब्रोकरेज हाउसेस का जो अनुमान है, आईसीआईसीआई डायरेक्ट का जो अनुमान है, पहली तिमाही में फर्स्ट क्वार्टर में नेट प्रॉफिट तीन हज़ार छः सौ सत्तासी करोड़ का रह सकता है। नेट प्रॉफिट तीन हज़ार छह सौ सत्तासी पॉइंट तीन करोड़ का रह सकता है और बाईस पॉइंट चार percent year on year up रह सकता है। कहने का मीन्स है कि पिछले साल का जो नेट प्रॉफिट था पहले तिमाही का, पिछले साल का जो पहली तिमाही का जो नेट प्रॉफिट था उससे बढ़कर बाईस पॉइंट चार परसेंट अप रह सकता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर के हिसाब से बारह परसेंट डाउन रह सकता है, क्यू फोर के हिसाब से बारह परसेंट डाउन रह सकता है। तो नेट प्रॉफिट पहली तिमाही में फर्स्ट क्वार्टर में तीन हज़ार छः सौ सत्तासी करोड़ का रह सकता है, ये अनुमान है दोस्तों। नेट सेल्स का जो अनुमान लगाया पंद्रह हज़ार नौ सौ बहत्तर करोड़ का रह सकता है दोस्तों, पंद्रह हज़ार नौ सौ बहत्तर करोड़ का रह सकता है, तिरासी पॉइंट तीन परसेंट बढ़ सकता है ईयर ऑन ईयर और दो पॉइंट आठ परसेंट क्वार्टर एंड क्वार्टर के हिसाब से डाउन रह सकता है। तो नेट सेल्स पंद्रह हज़ार नौ सौ बहत्तर पॉइंट नौ करोड़ रह सकता है। और ईबिटा की बात जो बताई है चार हज़ार सात सौ इक्यानवे पॉइंट चार करोड़ रह सकता है, क्वार्टर एंड क्वार्टर के हिसाब से आठ पॉइंट तीन परसेंट डाउन रह सकता है और बीस परसेंट सालाना ईयर ऑन ईयर बढ़ सकता है। ब्रोकरेज हाउसेस का अनुमान है, अगर नतीजे हैं पच्चीस जुलाई के आसपास या अगस्त के फर्स्ट वीक तक आना चाहिए के नंबर्स रह सकते हैं, ये ब्रोकरेज हाउसेस का अनुमान है। इससे ज़्यादा या बढ़कर नंबर्स आते हैं तो तेज़ी की संभावना रहेगी ITC limited में। तो शेयर प्राइस के अनुसार बात करते हैं, दो सौ इक्यानवे के आसपास ये कारोबार कर रहे हैं चौदह सात दो हज़ार बाईस को, और साल का ये चार्ट लगा हुआ है। अगर हम छः महीने पहले की बात करते हैं, देखिए फरवरी के महीने में ये दो सौ रुपये के आसपास था, दो सौ के आसपास था, और यहाँ से बढ़कर देखिए ऊपर की तरफ पहुँच गया, ये दो सौ छियानवे का हाई बनाया। तो कहने का मीन्स है देखिए कंपनी के द्वारा डिविडेंड भी अच्छा मिलता है और अब Stock प्राइस भी ऊपर की तरफ आया है। जैसे कि इस वक्त देखिए Market में, बाजार में गिरावट है, आईटीसी का Stock ऊपर की तरफ है। तो जिनके पोर्टफोलियो में देखिए आईटीसी होगा, अभी उनको प्रॉफिट भी आ रहा होगा, डिविडेंड भी मिलेगा। तो देखिए अब क्यू वन के नतीजे थोड़े से मिक्स रह सकते हैं ब्रोकरेज हाउसेस के अनुमान के मुताबिक। अगर नंबर्स बढ़ के आते हैं तो Stock जो है अपने बावन वीक हाई को दो सौ छियानवे को ब्रेक करते हुए तीन सौ के ऊपर जाता हुआ दिखेगा। अगर हम इसके लॉन्ग टर्म चार्ट को देखते हैं, पाँच साल के चार्ट को देखें तो देखिए, अगर हम इसके लॉन्ग टर्म चार्ट को देखते हैं, पाँच साल के चार्ट को देखते हैं तो ऊपर की तरफ तीन सौ चार का हर्डल होगा। उसके बाद इसमें और तेजी आएगी, ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा, तीन सौ उन्नीस तक जाता हुआ दिखेगा दोस्तों। और तीन सौ उन्नीस के ऊपर अगर क्लोज होता है तो Stock फिर हमें तीन सौ तीस, तीन सौ पचास तक भी जाता हुआ दिखेगा। धीरे धीरे Stock एक तरह से ऊपर की तरफ है, अप ट्रेंड में। तो जिन्होंने देखिए फरवरी के महीने में Stock को लिया है, दो सौ के आसपास लिया है, एक तरह से इसका रेंज बना हुआ था, नीचे की तरफ एक सौ नब्बे, ऊपर की तरफ दो सौ बीस, दो सौ तीस के बीच ये घूम रहा था। बट ये फरवरी के महीने से जो तेज़ी बनी है इसमें, तो अच्छी एक तेज़ी बनी है, ऊपर की तरफ Stock आया। अभी भी Stock को देखिए हमारे अनुसार होल्ड करना चाहिए और एक स्टॉप लॉस जरूर होना चाहिए, दो सौ तिहत्तर या दो सौ सत्तर का एक स्टॉप लॉस होना चाहिए प्रॉफिट वाला। और जैसे ही Stock ऊपर की तरफ जाता है तीन सौ के ऊपर तो अपने प्रॉफिट वाला स्टॉप लॉस बढ़ा लेना चाहिए। मीन्स जिनके पास है तो वो ये रणनीति अपना सकते हैं, और जिनको लेना है तो Stock में अगर करेक्शन होता है ITC limited में तो Stock को देखना चाहिए, डिविडेंड बढ़िया मिलता है और इस वक्त Stock एक तरह से अप ट्रेंड में है दोस्तों। limited का लेटेस्ट अपडेट है, एक साल के चार्ट के अनुसार, पाँच साल के चार्ट के अनुसार Stock में तेजी बनी हुई है।
इसी तरह के वीडियो देखने के लिए, Share bazar की जानकारी के लिए DhirajSingh के Stock को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।